इस video में हम जानेंगे telegram kaise use Kare. अगर आप टेलीग्राम चलाना चाहते हैं तो मैं पूरा आपको बताऊंगा कि how to use Telegram. इसके लिए आपको टेलीग्राम ऐप आपको सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाना है और टेलीग्राम आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। टेलीग्राम आपको इंस्टॉल कर लेने के बाद टेलीग्राम आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करेंगे तो आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा, स्टार्ट मैसेजिंग दिखेगा। सिंपली आपको इस पर टैप कर लेना है। यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और आपको मोबाइल नंबर डाल के आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो फ़ोन नंबर आपका वेरीफाई के लिए यहाँ पर बोलेगा you are calling, call किया जाएगा। कॉल हो गया, जैसे कॉल हो जाएगा ऑटोमेटिकली यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। ऑलरेडी मैंने किया हुआ था, मैंने लॉग आउट ही किया था मैंने, तो यहाँ पर लॉगिन मेरा हो चुका है। देख सकते हैं जितने भी कॉन्टैक्ट रहेंगे आ जाएंगे। मेरा ऑलरेडी लॉगिन था इसीलिए डायरेक्टली लॉगिन के बाद यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं टेलीग्राम का यहाँ पर एक लॉगिन कोड आ जाता है, आपको भी मिलेगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको थ्री डॉट थ्री लाइन्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको प्रोफाइल फ़ोटो पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ से आपको प्रोफाइल फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है, जो भी सेट करना चाहो यहाँ से आपको प्रोफाइल फ़ोटो अपना सेट कर लेना है। प्रोफाइल फ़ोटो सेट कर लेने के बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है। प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पर सेट हो चुका है। यहाँ पर यूज़र नेम अगर आप देना चाहो दे सकते हो, बायो यहाँ पर जो भी आप लिखना चाहो आप यहाँ पर बायो लिख सकते हो और आपको यहाँ से ओके कर देना है। अब कुछ सेटिंग्स, इंपॉर्टेंट सेटिंग्स रहती हैं जो आपको करना होता है, वो क्या कि आप अगर चाहो तो यहाँ पर सेटिंग्स में आपको चैट सेटिंग्स का ऑप्शन मिलता है। चैट सेटिंग पे आप जाके चैट सेटिंग्स को आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। आइकन हो गया, नाइट मोड हो गया, एनिमेशन, स्टिकर्स, इमोजी, सारा कुछ आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, इस पर आपको क्लिक करना है। टू स्टेप वेरिफिकेशन आपको यहाँ से ऑन करना है। पासवर्ड आपको यहाँ पर सेट कर लेना होगा। टू स्टेप वेरिफिकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पासवर्ड एंटर कर लेने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको पासवर्ड एंटर कर लेना है। पासवर्ड री इंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। री इंटर कर लेने के बाद नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर हिंट पासवर्ड बोलेगा, यहाँ पर बोलता है you can create an optional hint for your password. तो जो भी आप हिंट देना चाहो यहाँ पर आप दे सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। ईमेल यहाँ पर मांगेगा, ईमेल आपको दे देना जो भी आपका ईमेल आईडी है, और आपको यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। <clears throat> Verification code एक जाएगा आपको यहाँ पर आपके ईमेल पे जाएगा, आपको यहाँ पर डाल देना है।
जो भी आपका ईमेल रहेगा उस पर कोड जाएगा, उस कोड को आपको यहाँ पर कॉपी करना है और यहाँ पर आपको उसे डाल देना है। देख सकते हैं रिटर्न टू सेटिंग बोल रहा है और आपको यहाँ से बैक हो जाना है। टू स्टेप वेरिफिकेशन यहाँ पर ऑन हो चुका है। ऑटो डिलीट मैसेजेस भी अगर आप चाहो तो यहाँ से ऑन कर सकते हो। पासकोड आप पासकोड लॉक अगर चाहो तो आप यहाँ से ऑन कर सकते हो। ब्लॉक यूजर्स डिवाइसेस और फ़ोन नंबर अगर आप चाहो तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो कि कौन आपके फ़ोन नंबर को देख पाएगा कौन नहीं। तो अगर आप चाहो तो यहाँ से आप जो भी चाहो, नो बडी चाहो नो बडी आप कर सकते हो यहाँ से, और आपको यहाँ पर अप्लाई कर देना है। लास्ट सीन एंड ऑनलाइन अगर आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। Bio, calls, groups and channels, voice messages, यहाँ सारा कुछ आप अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो और आपको बैक हो जाना है। अब मैं यहाँ पर आपको चैट करके दिखाता हूँ कि आप इससे चैट कर कैसे कर सकते हैं। अगर किसी फ्रेंड को आपको सर्च कर लेना है, सर्च करके आप यहाँ से चैट कर सकते हो। और अगर आप डायरेक्टली किसी पर्सन को आप यहाँ पर चैट करना चाहो, ऐसे सर्च करना है और आपको ओपन कर लेना है और आपको ऐसे चैट कर लेना है। आप चाहो तो यहाँ से कुछ आप फाइल भी, कोई फ़ोटोज़ कुछ भी आप भेज सकते हो, यहाँ से इमोजी यहाँ से भेज सकते हो, आप यहाँ से कॉल कर सकते हो, थ्री डॉट पे क्लिक करके वीडियो कॉल भी आप यहाँ से कर सकते हो और वॉइस मैसेज से भेज सकते हो। आपको बैक हो जाना है। मैं आपको ग्रुप बना के दिखाता हूँ। ग्रुप बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको एक पेंसिल का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक कर देना है और आपको यहाँ पर न्यू ग्रुप का ऑप्शन मिलता है, न्यू ग्रुप पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं, न्यू ग्रुप का, न्यू सीक्रेट चैट का और न्यू चैनल का। तो आपको ग्रुप बनाना है तो न्यू ग्रुप पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर बोल रहा है कि अप टू ट्वेंटी थाउजेंड मेंबर को आप ऐड कर सकते हैं। तो किसी ग्रुप में आपको ऐड करना है उसे आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ऐसे आपको सिलेक्ट कर लेना है जिससे जिसे भी आपको ऐड कर ले करना है। सिंपली आपको यहाँ से ऐसे आपको सिलेक्ट कर लेना है उन फ्रेंड्स को जिन्हें आप ऐड करना चाहते हो। ऐसे आपको सिलेक्ट कर लेना है और आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर ग्रुप का नेम दे देना है, जो भी आपके ग्रुप का नेम हो आपको ऐसे ग्रुप का नेम दे देना है। ऑटो डिलीट मैसेज अगर आप चाहो तो ऑन रखना है, अदरवाइज़ आपको ऑफ रखना है और आपको यहाँ से ओके कर देना है। जैसे ओके करोगे देख सकते हो यहाँ पर आपका ग्रुप बनके तैयार हो चुका है। जो भी आप लिखना चाहो यहाँ से ऐसे आप लिख सकते हो, हाई कर सकते हो। यहाँ पर आप चाहो तो ऐड मेंबर आप फिर से ऐड कर सकते हो और थ्री डॉट पे क्लिक करके आप यहाँ से डिलीट और लीव ग्रुप आप यहाँ से कर सकते हो। तो ये रही ग्रुप की बात। अगर आप चाहते हो चैनल बनाना तो न्यू चैनल आप यहाँ से बना सकते हो। जो भी चैनल नेम आप बनाना चाहो यहाँ से अपना चैनल आप यहाँ से बना सकते हो। ऐसे आप यहाँ पर अपना चैनल भी आप बना सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आप लिख सकते हो जो भी लिखना चाहो, और आपको यहाँ से ओके कर देना है। पब्लिक अगर बनाना चाहते हो, प्राइवेट बनाना चाहो, जो भी आप बनाना चाहो यहाँ से कर सकते हो। आपको पब्लिक बनाना है तो पब्लिक, पब्लिक लिंक आप यहाँ पर दे सकते हो, जो भी आप देना चाहो। ऐसे आपको पब्लिक लिंक आपको यहाँ पर रहेगा, आपको यहाँ से ओके कर लेना है। यहाँ पर आपको चूज करने होगा, हो, करना होगा पब्लिक लिंक आपका। ऐसे ऐसे आपको पब्लिक लिंक इज़ अवेलेबल, आपको यहाँ से इसे डन कर देना है। जिस फ्रेंड को आपको ऐड करना है उस फ्रेंड को आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। ऐसे उस फ्रेंड को आपको यहाँ से सिंपली ऐसे सेलेक्ट करना है और सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर चैनल बनके तैयार हो चुका है। अगर प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ से एडिट कर सकते हो, प्रोफाइल सेट कर सकते हो अपना यहाँ से। और चैनल टाइप यहाँ पर डिस, डिस्कशन, रिएक्शन, एडमिनिस्ट्रेशन, सब्सक्राइबर, सारा कुछ आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो चैनल सेटिंग पे आप क्लिक करके। तो ये आपका चैनल है, यहाँ पर जो भी आप लिखना चाहो, ब्रॉडकास्ट करना चाहो यहाँ से कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर इस तरह ऐसे आप सकते हो। ऐसे जो भी आप फेस मैसेज आप भेजना चाहो यहाँ से भेज सकते हो। तो ये कुछ बेसिक सी जानकारी थी जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है आपको वीडियो बेहद पसंद आया होगा। ऐसे कंटेंट के लिए आप मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। Thank you so much दोस्तों।